Hello dear friends, I am Doctor Avinash Kumar, medicine specialist. आज का हमारा टॉपिक है errors in ECG, how to identify errors in ECG. ये एक इतना इम्पॉर्टेंट टॉपिक है कि अगर ECG में एरर आ रहे हैं तो आपको अलर्ट हो जाना चाहिए और उस ECG को अगर आप इंटरप्रेट करते हैं, उसकी रिपोर्टिंग करते हैं, डेफिनेटली वो गलत होगा। इसलिए ECG में जैसे ही आपको एरर दिखें, आप उस ECG को डिस्कार्ड करें, फ्रेश ECG करवाएं और उसके बाद फिर उसको रीड करें एंड रिपोर्ट करें। Common errors in ECG. ECG के कॉमन Errors क्या हैं? Ensure correctness of ECG before going for reading and reporting the findings. Otherwise, interpretations of ECG as well as diagnosis will also be wrong. ECG जैसे ही आप हाथ में लेते हैं, सबसे पहले आपको देखना है कि ये ECG एरर फ्री है और उसके बाद में आपको रीडिंग एंड रिपोर्टिंग करनी है। तो सबसे पहले आप देखेंगे paper speed, standardization, wrong ECG electrodes placed, einthoven's law and artifacts. Detection of errors in ECG. तो सबसे पहले हम पेपर स्पीड देखेंगे। जो नॉर्मली ECG किया जाता है उसकी पेपर स्पीड 25 mm पर सेकेंड होती है। How to check, इसको चेक कैसे करेंगे? ये ECG पे लिखा हुआ होता है ट्रेसिंग पे, तो इसको आप देख सकते हैं कि ये ECG कितने स्पीड पे की गई है। इसके बाद में आप सेकंड स्टैंडर्डाइजेशन और कैलिब्रेशन इसको चेक करेंगे। ये हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट सेगमेंट है ECG का। अगर किसी ECG में ये स्टैंडर्डाइजेशन होता है, जो भी वेव होती है उसके पहले ये एक मार्क होता है जिसको स्टैंडर्डाइजेशन मार्क कहते हैं। अगर किसी ECG में अगर आपको ये मार्क नहीं दिखता है तो आपको आगे रीड करने की जरूरत नहीं है, इमीडिएट आप फर्दर ECG करने का ऑर्डर करें, fresh ECG. The standard calibration of ECG is 1 millivolt equal to 10 mm small squares. Means 10 small squares का कैलिब्रेशन ये होता है। इसको आपको बहुत ध्यान से देखना है। अगर ये नहीं है तो आपको ECG रीड करने की जरूरत नहीं है।
Einthoven's law. Einthoven's law ये है कि आपको लीड टू देखना है, इसके क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स को देखना है लीड टू के। ये इक्वल टू होता है lead one plus lead three. Lead one में जो क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स है वो प्लस लीड थ्री, ये दोनों को ऐड करेंगे तो लीड टू के इक्वल आपको क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स मिलेंगे। अगर नहीं मिलते that means कि lead is wrongly placed, limb leads are wrongly placed. इसका एग्जाम्पल इधर दिया है, ये नॉर्मल ECG है तो इसमें लीड टू ये है, इसका जो क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स है वो लीड वन और लीड थ्री के जो क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स है उसको ऐड करके इसके इक्विवेलेंट निकलेगा। लेकिन यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि लीड टू का कॉम्प्लेक्स करीब इधर four and four eight M M का कॉम्प्लेक्स है, लीड वन में five ten four fourteen fifteen sixteen seventeen, total seventeen, lead two में ओनली सेवन टू एट। इसके मतलब यहीं से हम इस ECG को डिस्कार्ड करेंगे कि ये रॉन्गली प्लेस्ड Leads हैं, इसलिए ECG को हम रीड नहीं करेंगे, दोबारा ECG को ऑर्डर करेंगे। ये einthoven's Law है। Next is misplacement of leads. इसको हम जज करते हैं einthoven's triangle से। einthoven's triangle क्या है ये थोड़ा सा समझ लेते हैं। जो Leads हमारी लिम्ब Leads लगती हैं that are called as bipolar leads. ये right arm, left arm, left leg. जो फोर्थ इलेक्ट्रोड लगता है वो हमारा राइट लेग में लगता है, दैट वर्क एज अर्थिंग, तो वो काउंट में नहीं होता है। केवल तीन लिम्ब Leads काम की हैं हमारी, तो right arm, left arm and left leg. Right arm, left arm ये मिलके लीड वन बनाती हैं, लेफ्ट आर्म लेफ्ट लेग ये मिलके लीड थ्री बनाती हैं, and right arm left leg ये लीड टू बनाती है। Misplacement of Leads, इसके मतलब ये हुए कि जो राइट आर्म में इलेक्ट्रोड लगना है वो लेफ्ट आर्म में लग गया, लेफ्ट आर्म में लगना है वो राइट आर्म में लग गया, लेफ्ट लेग में लग गया। इस तरीके से कोई भी टेक्निकल एरर जो अगर कोई टेक्नीशियन कर रहा है उसके एरर से ये चीजें होती हैं। तो अगर आर्म इलेक्ट्रोड्स एल वन रिवर्स्ड, जो हमारा राइट आर्म ये शो है, राइट आर्म और लेफ्ट आर्म, अगर ये इंटरचेंज हो गया है तो क्या ट्रेसिंग आएगी। ये हमारा नॉर्मल ECG है और ये उसका रिजल्ट है अगर लीड मिसप्लेस हुई है, गलत लीड लगी है तो। इसमें कि देखते हैं क्या होता है। अगर लीड गलत लगी है, राइट आर्म और लेफ्ट आर्म की चेंज हो गई है तो वन का रेसिप्रोकल मींस वन का mirror image, M means mirror image, ये लीड वन में दिखेगा। लीड टू ये लीड थ्री शो करेगा, इधर लीड थ्री जो है ये इधर लीड टू में शो करेगा। एवीआर ये एवीएल शो करेगा, ये देखिए एवीएल की वेव, इधर एवीएल की वेव, तो एवीआर की जगह एवीएल की वेव आएगी। इधर जो एवीआर की वेव है वो एवीएल की जगह आएगी एंड एवीएफ ये सेम होगा। Next, right arm and left leg electrodes reversed. Right arm और left leg means right arm and left leg इधर पे ये इलेक्ट्रोड्स चेंज हो गए हैं, तो क्या होगा? मींस लीड टू के इलेक्ट्रोड्स चेंज हो गए हैं, ये बाइपोलर Leads हैं। लीड वन ये नॉर्मल ECG है, ये एबनॉर्मल है, एबनॉर्मल मींस लीड चेंज हो गए हैं। लीड वन इसकी जगह थर्ड लीड का मिरर इमेज आएगा, मींस ये थर्ड लीड है, इसका मिरर इमेज मींस उल्टा आएगा इसमें। लीड टू में, लीड टू में लीड टू का मिरर इमेज आएगा। लीड थ्री जब करेंगे उसमें लीड वन का मिरर इमेज आएगा। आर की जगह लीड एफ शो करेगा, ये लीड एफ है, ये शो करेगा इधर एवीआर में। एवीएल सेम रहेगा। एवीएफ, एवीएफ की जगह एवीआर की लीड की रिकॉर्डिंग शो होगी। तो इस तरीके से हम आइडेंटिफाई करेंगे कि ये चेंज हो गई। अगर एवीआर ऑलवेज निगेटिव होता है, जहां भी हमें एवीआर पॉजिटिव दिख जाए, इसको हम इमीडिएट कह सकते हैं कि right arm and left leg lead change हो गई है। लेकिन ये ऊपर एवीएफ अगर पॉजिटिव वेव आ रही है एवीएफ में, ये एक कंडीशन है जिसमें मिल सकती है डेक्स्ट्रोकार्डिया, उसको आप क्रॉस चेक करेंगे। अदरवाइज सेकंड चांस है कि लीड Misplacement हुई है। नेक्स्ट देखते हैं left arm and left leg, इनके इलेक्ट्रोड्स चेंज हो गए हैं। Left leg and left arm, ये इलेक्ट्रोड आपस में चेंज हो गए एल थ्री के। तो इसमें क्या मिलेगा? लीड वन की जगह लीड टू शो होगा, लीड टू की जगह लीड वन शो होगा, लीड थ्री जो है उसका मिरर इमेज थ्री में आएगा, एवीआर ये सेम होगा, एवीएल की जगह एवीएफ शो होगा, ये एवीएल की जगह ये एवीएफ इधर शो होगा और एवीएफ की जगह एवीएल शो होगा। जो वेव एवीएल में आनी चाहिए थी वो शो होगा। तो यहां से हम आइडेंटिफाई करेंगे कि लीड Misplacement हुई है।
इसके बाद अगर Leads काउंटर क्लॉकवाइज चेंज हो गई है, मींस लेफ्ट आर्म की राइट आर्म में लग गई, राइट आर्म की लेफ्ट लेग में लग गई, लेफ्ट लेग की राइट आर्म में लग गई, इस तरीके से काउंटर चेंज हो गया है, तो क्या फाइंडिंग मिलेगी? तो लीड वन की जगह टू का मिरर इमेज आएगा, टू में थ्री का मिरर इमेज आएगा, लीड वन की जगह सॉरी लीड थ्री में लीड वन का इमेज आएगा। इस तरीके से ये सारी चेंजेस हो जाएंगे। ये आपको याद करने पड़ेंगे, ये सारे चेंजेस आपको याद करने पड़ेंगे, समझना पड़ेगा, बार-बार ये वीडियो आपको देखना पड़ेगा समझने के लिए, तभी आप इसको आइडेंटिफाई कर पाएंगे, ऐसे नहीं कर पाएंगे। इसी तरीके से अगर ये लीड क्लॉकवाइज रोटेट हो गई, means right arm left arm में लग गई, लेफ्ट आर्म की लेफ्ट लेग में लग गई, लेफ्ट लेग की राइट आर्म में लग गई, ये चेंजेस हो गए तो क्या होगा? तो उसमें ये चेंजेस हैं, लीड वन की जगह हमें लीड थ्री दिखाई देगी, लीड टू की जगह वन का मिरर इमेज दिखाई देगा, लीड थ्री में लीड टू का मिरर इमेज दिखेगा। इस तरीके से ये सारे चेंजेस इसमें शो होंगे। ये आपको बार-बार समझना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, तभी याद होगा, नहीं तो नहीं। Precautions for recording ECG. ECG record करने में हमें प्रिकॉशंस क्या-क्या लेने हैं। Position of the patient, patient को हम फ्लैट लेटाएंगे, साइड में नहीं लेटाएंगे या बैठे पोजीशन में नहीं करेंगे। अगर करते हैं तो हार्ट की एक्सिस जो है वो चेंज हो जाएगी। इफेक्टिव कॉन्टैक्ट मीन्स जो इलेक्ट्रोड्स हम लगाएंगे स्किन पे, लिम्ब पे, चेस्ट पे, तो स्किन क्लीन होनी चाहिए, हेयर नहीं वहां पे होना चाहिए और उसका कांटेक्ट इलेक्ट्रोड का स्किन से फेयर होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए। प्लेसमेंट ऑफ प्रीकॉर्डियल Leads, ये भी हमें एक एग्जैक्ट डिफाइंड साइट पे ही लगाना है, जो साइट्स डिफाइंड है प्रीकॉर्डियल Leads लगाने की उसी पे ही लगाना है। Placement of limb leads should not be placed by wrong leads, जो जिस लिम्ब में लगना है उसी में ही लगाना है। अगर गलत लगाएंगे गलत ECG होगी, गलत इंटरप्रिटेशन होगा, गलत डायग्नोसिस बनेगी। स्टैंडर्डाइजेशन, इसको हमें चेक करना है कि one milli volt is equal to ten M M पे किया गया है, ये इंश्योर करना है। पेपर स्पीड 25 एम एम पर सेकेंड किया गया है, नहीं किया गया, इसको इंश्योर करना है। इलेक्ट्रिकल artifacts ये हो सकते हैं हमारे अगर वहाँ पास में कोई भी इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं या पेशेंट को ट्रिमर्स हो रहे हैं तो उस कंडीशन में इलेक्ट्रिकल artifacts हो सकते हैं। ये जो artifacts हैं ये कम करने के लिए हमें वहाँ पे जितनी भी इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस हैं उनको अनप्लग करना पड़ेगा और पेशेंट में अगर ट्रिमर्स हो रहे हैं तो उसको इंश्योर करेंगे, जब वो थोड़ा सा शांत हो जाएगा तब आप उसको वेट करके ECG निकालेंगे। इलेक्ट्रिकल artifacts का मैं एक डिफरेंट ECG में artifacts का वीडियो बनाऊंगा, उसको आप आगे देखेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, आपने कुछ नया सीखा हो, तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे कि आपके दोस्तों को भी ये चीज़ें पता लग सकें। Thank you.